हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो मैं चैनल स्टैलो रूप्स आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि आपको देशी घी का यूज अपने बालों में कैसे करना है और इसका आपके बालों पर क्या एफेक्ट पड़ेगा किस तरीके से आपको इसको यूज करना है इन सब के बारे में मैं आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाली हूं हर कोई चाहता है कि उसके बाल लंबे घने मुलायम हो जाए इसलिए लोग हर तरीके का प्रोड़क्ट यूज करने के लिए तयार रहते हैं लेकिन कई बार क्या होता है कि वह प्रोड़क्ट उ स्वाद बढ़ाता है वलकि हमारी इसकिन के लिए हेर के लिए बहत गुड़कारी माना जाता है इसे रोज खाने के लावा आप इससे रूसी दो मुहें बाल सफेद बाल या फिर डीप कंडिशनिंग के लिए भी इसको यूज कर सकते हैं घी में विटमिन ए विटमिन ए और एंटि ऑक्सिडंट पाए जाते हैं देशी घी जो होता है वो माइक्रोबियल गुड़ों से भरपूर होता है या फंगस और वैक्टीरिया के खिलाफ प्रभावशाली होता है घी लगाने से बाल मुलायम होते हैं या बालों को पोशन और नमी देता है घी में पाए जाने वाला फैटी एसिट स्कॉल्प को हाइडरेट करता है मेलेसेसिया फुरफुर फंगस के कारण आपके बालों में डेंडर हो जाता है घी इस फंगस को दूर करने में हेल्प करता है इसके लिए आपको क्या करना है दो चम्मच घी लेना है और उसको पिगला लेना है फिर उस कारण कैरोटिन बढ़ता है इससे बालों का टेक्स्चर सुधरता है नहाने इससे पहले हलके गर्म घी से बालों की आपको मसाज करनी है इससे बालों को न्यूटिशन मिलता है अगर आपके बाल दो मुहें हैं तो हलके गर्म घी से 15 मिनट बालों की मसाज करें लंबे बालों क तॉलिया लपेटे और हलके गुंगुने पानी से अपने बालों को धो लें घी से सिर की मालिश करने से बाल आपके काफी मजबूत हो जाएंगे बालों में घी लगाने से पहले किसी अच्छे एक्सपर्ट से एडवाइस जरूर ले लें ताकि इसका कोई रियक्शन आपके ब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी फ्रेंट फैमिली के साथ शेयर करिए बाई बाई